So hello guys and welcome back to our channel The Budget Photographer और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊगा कि आप किसी भी Canon के कैमरा में कैसे gridlines को enable कर सकते हैं तो gridlines के सबसे पहले में आपको benefits बता दूँ तो सबसे पहला benefit उसका यह होता है कि हमें framing करने में काफी असानी होती है तूसरा ही है कि हम components काफी easily समझ पाते हैं आप vertical line समझ पाते हैं आप horizontal line समझ पाते हैं और इसके साथ साथ तीसरा ही है कि आपको जब भी आप live view पर shoot करें तो आपको काफी असानी हो जाती है अपने camera से और अपने frame से coordinate करने में तो let's go straight to our camera और देखते है कि यह कहां से enable होता है तो guys हम यहां पर camera use कर रहे हो है Canon 200D Mark II तो चलिए इसे करते हैं on camera on करते है मारे पास यह basic interface जो हर Canon camera में में देखने मिल जाता है चाहे वो mirrorless हो या फिर DSLR तो अभी यहां पर यह इसी लिए शो हो रहा है क्योंकि मैंने अभी इसे manual mode पर रखा है तो चलिए देखते हैं grade enable कैसे करनी है अब हम यहां पर जाते हैं तो हमें बहुत सारे basic functions मिलते हैं menu पर अलग-अलग section मिलते हैं जैसे कि shooting, playback, wireless function और display levels तो सबसे पहले हमें जाना है functions पर जो functions होता है वो हमारे screen से related होता है तो अभी आप देख सकते हैं यहां पर हर section में सारे options screen से related हैं मगर तहीं पर भी हमें grid view का option नहीं मिल रहा है इसके लिए हमें जाना पड़ेगा वापिस अपने shooting mode पर तो menu एक और बार menu तो हम आगे वापिस अपने shooting screen पर अब हमें live view on करना है मैं बताता हूं यह बटन जो रहती है यह live view की रहती है हमें इस button को press करते ही live view पर पहुत जाएंगे तो यह हो गया हमारा live view on तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी यहां पर हमें कोई भी grid देखने नहीं मिल रही है screen पर अगर आप देख सकते हैं तो तो चलिए अब मैं दिखाता हूं कि कैसे आपको grid enable करनी है अपने camera में तो अब हम जाएंगे live view on करने के बाद हमें menu पर जाना है अब हम जब function settings पर enter होंगे तो आपको यह 1st, 2nd, 3rd, 4th इस 4th section में अब आपको एक option मिल जाएगा जैसा कि आपको दिख रहा होगा grid when shooting तो आप आपको grid when shooting पर okay करना है और जिस टाइप भी आप grid use करते हैं मैं personally 3 by 3 plus diagonals use करता हूं अभी मैंने diagonals पर set कर दिया है तो अब आप देखेंगे जब आप shooting mode पर जाएंगे तो आप देख सकते हैं हाँ पर कि कितनी सारी grid lines आ गही है एक तो 3 by 3 और साथ ही diagonal भी grid lines आ गही है सो गाइज यह थी वीडियो कि आप कैसे अपने किसी भी Canon के camera पर grid lines को enable कर सकते हैं और use कर सकते हैं I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो informative लगी हो तो प्लीज वीडियो को like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए और share करिए अपने photographer friends के साथ थैंक्स वर वाचिए